Hello, hello students, और we are discussing about the inborn error of metabolism in our the previous video. तो अभी जो टॉपिक शुरू करने वाले हैं, इससे पहले आप एक बार जस्ट प्रीवियस वीडियो को देखें, जिसका टाइटल था इनबॉर्न एरर ऑफ metabolism, यानी कि उपापचय की जन्मजात त्रुटियां। हमारे शरीर के अंदर जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है, जो उपापचय होता है, मतलब हमारे शरीर में होने वाली जो बायोकेमिकल रिएक्शंस है, उसमें बाई बर्थ किस तरह की मिस्टेक्स क्रिएट होती है, उसी को हम बोलते हैं इनबॉर्न एरर ऑफ metabolism, जिसकी डिटेल आप हमारे जस्ट प्रीवियस वीडियो है उसको आप देखेंगे, डिटेल के अंदर आपके समझ पाएंगे। यहाँ पे मैं उसका एक पर्टिकुलर एग्जांपल का डिस्कशन करना चाहता हूँ, जिसे बोलते हैं फिनाइल कीटोन्यूरिया। तो पहले हम टाइटल लिखते हैं phenylketonuria and what is this disease. ये है फिनाइल, फिनाइल कीटोन्यूरिया। एक्चुअल में कहें तो आप इस टॉपिक के टाइटल को जब समझ जाएंगे तो सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा that what is the mean of the phenylketonuria. Okay, तो यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताना चाहता हूं। हमने कहा ये इनबॉर्न एरर ऑफ metabolism है, ये एक जेनेटिकल डिजीज है, ये एक इनहेरिटेड डिजीज है। मींस इस डिजीज है, ये डिजीज है one generation to another generation वो ट्रांसमिट होती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरित होती है, क्योंकि इसका कंट्रोल भी किससे किया जाता है, एक पर्टिकुलर जीन के द्वारा किया जाता है। तो पहले इसकी हम कॉमन एक बार, अ, जो इंट्रोडक्शन से रिलेटेड बातें हैं उनको हम नोट करते हैं और समझते हैं, फिर आगे की बात करेंगे। मैंने कहा कि ये जो, अ, बीमारी होती है ये किसकी वजह से होती है, एक जीन की वजह से होती है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इनहेरिटेड डिजीज भी बोलते हैं, इनहेरिटेड डिजीज। और इनहेरिटेड डिजीज क्या होती है, वंशागत बीमारियां होती है जो कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसमिट होती है, उसे बोलते हैं इनहेरिटेड डिजीज। और जब हम इनहेरिटेड की बात कर रहे हैं तो हम बात करेंगे कि एक पर्टिकुलर जीन में डिफेक्ट की वजह से होता है, जेनेटिकल डिफेक्ट है, ठीक है ना। तो ये किसकी वजह से हुआ है, ये क्या है, एक जेनेटिकल डिफेक्ट है, ये है एक जेनेटिकल डिफेक्ट है, ये आ गया जेनेटिकल डिफेक्ट, यानी कि एक पर्टिकुलर जीन है वो उसमें डिफेक्ट हो गया, उसकी वजह से क्या हुआ, बायोकेमिकल रिएक्शंस हैं वो डिसरप्ट हो गई है, बायोकेमिकल रिएक्शन जैव रासायनिक अभिक्रियाएं हैं वह असामान्य हो गई है। कैसे होती है वो तभी आगे टॉपिक के अंदर आ जाएगा। तो यहां पर हमने कहा ये पहली बात इनहेरिटेड डिजीज है, वन, अ, वंशानुगत आनुवंशिक रोग होता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है। इसका रीजन क्या है, एक जेनेटिकल डिफेक्ट है, और वो जेनेटिकल डिफेक्ट कहाँ है, chromosome number 12, autosome chromosome number 12। पहले लिखते हैं फिर देखते हैं, ठीक है ना। ये जो डिफेक्टिव जीन है ये कहां पर रहती है, ये प्रेजेंट रहती है एट chromosome, chromosome वो भी कौन सा क्रोमोजोम, भी कौन सा, हमने कहा ऑटोसोम, ऑटोसोम जो नंबर है ट्वेल्थ, ट्वेल्थ नंबर, यानी आपने पढ़ा हुआ ह्यूमन बीइंग में कितने होते हैं, 23 pairs of the chromosomes are present in the human being, और we can say the 46 total number of the 46 chromosomes are present in the human being. तो 46 क्रोमोसोम्स में जो ट्वेल्थ नंबर का जो क्रोमोसोम है, जिसको हम ऑटोसोम बोलते हैं, उस पर ये जेनेटिकल डिफेक्ट है वो क्रिएट होता है। ये जो जीन का जो विकार है वो क्रिएट किसमें होता है, ट्वेल्थ नंबर क्रोमोसोम में। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के हिसाब से आपको ध्यान रखना है। थर्ड इंपॉर्टेंट काम बात क्या है, ये जो डिफेक्टिव जो जीन आ रही है, ये जो डिफेक्टिव जीन है, ये डिफेक्टिव जीन है, ये किस टाइप की है, तो हम ये कहेंगे ये डिफेक्टिव जीन है रेसेसिव इन नेचर, अप्रभावी प्रकृति की होती है। ये जीन कैसी है, अप्रभावी प्रकृति की है। अब आप जानते हो कि अप्रभावी और प्रभावी जीन में क्या डिफरेंस होता है, आपको प्रीवियसली हमारी जो वीडियोस देखेंगे उसमें आ जाएगा। मैं यहाँ पे थोड़ी सी बात बता देता हूँ। कोई भी जीन अगर अप्रभावी होगी, इसका मतलब जब वो होमोजाइगस कंडीशन में आएगी, वो, अ, समयुग्मनजी अवस्था में आती है, तभी अपना प्रभाव दिखाती है, है ना। जबकि डोमिनेंट जीन होती है वो समयुग्मनजी और विषमयुग्मनजी, यानी homozygous and heterozygous, in both condition है डोमिनेंट जीन कैन एक्सप्रेस। तो ये वाली जो जीन कैसी है, रेसेसिव है। इसीलिए जब कभी कई बार पूछा जाता है which kind of this, uh, disease is phenylketonuria, then we have to, uh, we should say, uh, recessive autosomal. क्या है यह है, इसकी जीन कैसी है, तो हम कहेंगे रेसेसिव ऑटोसोमल जीन डिफेक्ट। ये सिंपल सा टेक्निकल नाम हो गया इसका कि ये किस तरह की बीमारी है, तो हम कहेंगे रेसेसिव ऑटोसोमल जीन डिफेक्ट है। मतलब this is the gene defect. कहां पर ये जीन डिफेक्ट, ये जीन कौन सी है, ये रेसेसिव है, और ये जीन कहां है, ऑटोसोम में। आप जानते हो कि there are two types of the chromosome, autosomes, the allosome. Autosomes are the chromosomes which carry the genes which control somatic traits. हमारे शरीर के कायिक लक्षणों को कंट्रोल करने वाली जो जीन होती है, जिन गुणसूत्रों पर होती है, उन्हें कायिक गुणसूत्र या ऑटोसोम कहते हैं। और सेक्स का कंट्रोल करने वाले जो क्रोमोसोम्स होते हैं उसको हम एलोसोम या सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। तो ये जो जीन कहां पर है, ऑटोसोम के ऊपर है, ठीक है ना। उस ऑटोसोम में ट्वेल्थ नंबर के ऊपर होता है और रेसेसिव होती है, इसलिए टेक्निकल वर्ड बना रेसेसिव ऑटोसोमल जीन डिफेक्ट या जेनेटिकल डिफेक्ट हम कह सकते हैं इसको। चलिए अब बात करते हैं कि ये रोग कैसे उत्पन्न होता है। उसको हम यहाँ पर एक छोटा सा फ्लो चार्ट बना लेता हूं मैं आपको। यहाँ पे आपने पढ़ा हुआ है, there are twenty kinds of, there are twenty kinds of amino acids and We have classified this 20 amino acids into two categories, uh, the 10 essential amino acid and the 10 are the non-essential uh, amino acid. And I am here talking about a one of a important amino acid that is called as the phenylalanine. Phenylalanine is a important amino acid. उसी की मैं यहाँ पर अभी बात कर रहा हूँ। पहले इसका फॉर्मूला लिखते हैं, फिर आप समझ जाएंगे कि क्या कहना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे हम एंजाइम लिखना चाह रहे हैं, कौन सा? फिनाइल एलानिन। नाम खुद बता देगा ये क्या है। Phenylalanine is a amino acid, ठीक है ना। फिनाइल एलानिन ये है अमाइनो एसिड, इसको हम एसेंशियल अमाइनो एसिड भी कहते हैं। जनरल इंफॉर्मेशन के लिए मैं एक बार के लिए लिख देता हूँ। ये ये क्या है? एसेंशियल अमाइनो एसिड है। Essential amino acid means it is essential to take up with the food stuff, है ना। इसको खाने के साथ में लेना जरूरी है, because our body is unable to synthesize this phenylalanine, that's why it is necessary, it is the essential to take up this amino acid with the food. So phenylalanine is called as the essential amino acids. तो यहाँ पे मैं इसकी बायोकेमिकल स्ट्रक्चर पहले बना देता हूँ, किस तरीके से होता है। यहाँ पर देखिए आप, ये हो गया, आपने पढ़ा हुआ है इस तरीके से अमाइनो एसिड, ये हो गया कार्बोक्सिलिक ग्रुप, और इधर हो गया NH2 group, यहाँ पर आ गया हाइड्रोजन, ये हो गया CH2, एक हो गई यहाँ पे फिनाइल की रिंग हो गई है, है ना, इसको बोलते हैं फिनाइल एलानिन। देखिए अमाइनो एसिड में क्या होगा, अगर यहाँ पर CH3 होता, ये नहीं है, इधर क्या होता CH3, तो उसको बोलते हैं एलानिन, और इसके साथ फिनाइल की एक रिंग लग गई, इसका नाम हो गया इसका फिनाइल एलानिन है, phenylalanine. During the course of metabolism, this phenylalanine is converted into the Tyrosin amino acid. Okay, पहले लिखते हैं, आप समझ जाएंगे। यहाँ पे एंजाइम, एंजाइम की बात कर रहे हैं, कौन सा एंजाइम है, नाम से देखिए, phenylalanine, phenylalanine hydroxylase, hydroxylase ये एक एंजाइम है, नाम खुद बता रहा है। हाइड्रोक्सिलेज, हाइड्रोक्सिल ग्रुप क्या होता है, OH होता है। हाइड्रोक्सिल ग्रुप क्या होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप को बोलते हैं हम OH को बोलते हैं, हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। तो हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम, एज मीन्स होता है एंजाइम, ठीक है ना। हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम वो एंजाइम जो इस सबस्ट्रेट में क्या जोड़ देगा, क्या ऐड कर देगा, ऐड कर देगा OH को, हाइड्रोक्सिल ग्रुप को, इसलिए बोलते हैं हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम। और किसमें ऐड कर रहा है, फिनाइल एलानिन में, इसलिए एंजाइम का नाम क्या हो गया, phenylalanine hydroxylase. OH add हो रहा है, कहां पर हो रहा है, देखिए ये OH है, वो हमने कहा ये ऐड हो जाएगा, कहां पर चला जाएगा, ये यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो स्ट्रक्चर अपने लिखते हैं कैसी हो गई है, देखिए ये COOH यहाँ पर हम बात करते हैं, and now the new amino acid synthesized by this biochemical product, यहां पर आ गया ये OH, ये OH है वो कहां जुड़ गया है, इस जगह पे। अब now this amino acid is called as tyrosine, Now this amino acid, amino acid is called as the tyrosine, and tyrosine is a non essential amino acid. देखिए एक, एक टॉपिक में दो तीन और कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। ये कैसा है? नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड है, नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड है, ये हो गया नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड। देखिए अगर देखिए एक क्वेश्चन और बन गया है, हमें कहते हैं कि, uh, would you explain that phenylalanine is a, uh, essential amino acid while the tyrosine is a non essential amino acid है। तो आप समझ सकते हैं the essential amino acid phenylalanine, because it is, uh, uh, not synthesized in our body, our body is unable to synthesize this, uh, amino acid, that's why I, uh, हमें क्या होता है इसको फूड के साथ लेने की जरूरत होती है। But in this biochemical reaction taking place in our body and we are, are, uh, looking that, uh, tyrosine is synthesized by this process. So tyrosine is uh, synthesized in our body, that's why it is non-essential to take with the food. ये हमारे शरीर में संश्लेषित होता है, इसलिए इसको भोजन के साथ में लेने की आवश्यकता नहीं होती है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, अनावश्यक अमीनो अम्ल कहते हैं, और इसको आवश्यक अमीनो अम्ल कहते हैं। Then I am here, uh, explaining that phenylalanine है उसका टायरोसिन में कैसे कन्वर्जन होता है और किससे होता है, इस एंजाइम की वजह से ये कन्वर्जन हो रहा है। This enzyme is responsible for this biochemical reaction. Okay, अब यहां पे मैं बात करना चाह रहा हूं, हमने कहा कि phenylalanine is responsible, phenylalanine hydroxylase enzyme is responsible for this biochemical reaction. If यहां पर हम एक शर्त डाल रहे हैं, ठीक है ना, क्या इफ दिस एंजाइम, शॉर्ट में लिख दूं फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज, इसको शॉर्ट में लिख देता हूं PAH। Okay, if PAH is abnormal, या तो हो एबनॉर्मल या हम कहते हैं नॉट सिंथेसाइज्ड। ओके, हमने कहा कि ये एंजाइम है कौन सा, फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज। ये फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज या तो क्या है, एबनॉर्मल है, डिफेक्टिव है, या ये बना ही नहीं है, नॉट सिंथेसाइज्ड है। अगर ये नहीं बना है तो क्या होगा, टायरोसिन का सिंथेसिस नहीं होगा। इस कंडीशन में क्या होगा फिर, इस कंडीशन में क्या होगा, टायरोसिन का सिंथेसिस नहीं होगा। यहां लिख देते हैं, इस कंडीशन में क्या होगा, हम कह रहे हैं टायरोसिन, ठीक है ना, इज नॉट सिंथेसाइज्ड, टायरोसिन का सिंथेसिस नहीं होगा, tyrosine is not synthesized by the defective defects in the PAH enzyme. ये बायोकेमिकल पाथवे रुक गया, टायरोसिन का सिंथेसिस हुआ ही नहीं।
तो हमारी बॉडी में क्या होगा, फिनाइल एलानिन का एक्यूमुलेशन हो जाएगा। जब इससे ये कन्वर्जन नहीं हो रहा है और बॉडी में क्या आ रहा है, हम फूड के साथ इसको लेते जा रहे हैं, इसको भोजन के साथ हम लेते जा रहे हैं, खाने के साथ फिनाइल एलानिन, फिनाइल एलानिन, और ये आगे कंज्यूम नहीं हो पा रहा है, तो क्या होगा, बॉडी में इसका एक्यूमुलेशन हो जाएगा। Then this phenylalanine is converted into, एक एंजाइम लिख देते हैं, फिनाइल एलानिन और ट्रांस एमिनेज एंजाइम है, उससे ये फिनाइल एलानिन जो है वो पायरुवेट में बदल जाएगा, फिनाइल एलानिन पायरुवेट बदल जाएगा। कैसे बनेगा वो अभी देखते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे मैं साइड में आपको एक पांचवे लिख देता हूँ, अगर ये ऐसा काम नहीं हुआ है तो क्या हुआ, अगर ये आगे प्रोसीजर जब रुक जाएगा तो क्या होगा। मैंने कहा एंजाइम कौन सा, फिनाइल एलानिन ट्रांस एमिनेज है ना, यहां पर नाम लिख देते हैं अपने एंजाइम का नाम, फिनाइल एलानिन ट्रांस एमिनेज। ये फिनाइल एलानिन ट्रांस एमिनेज क्या करेगा, transaminase, phenylalanine transaminase, transaminase का मतलब होता है transfer of the amino group, transfer of amino group. यहां पर एमाइनो ग्रुप कहां है, ये देखें, ये एमाइनो ग्रुप है, इसका ट्रांसफर हो जाएगा किससे, कीटोन से। आगे देखिएगा आप नए डायग्राम में, इसका ट्रांसफर हो गया किससे, कीटोन से, इसका ट्रांसफर हो गया है कीटोन के साथ में, तो क्या बन गया, देखिए नया स्ट्रक्चर बनाते हैं अपने यहाँ पे। ये तो यही का यही है, कार्बोक्सिलिक का कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, इसके नीचे आ गया कार्बन, यहां पर आ गया ये जो हाइड्रोजन था, ये NH2 और H, ये ये NH2 और H, NH3 निकल गया, तो यहां पे क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड और ऑक्सीजन आ जाएगा, और यहां पे अगेन क्या है, सेम स्ट्रक्चर। ओके, यहां पर NH2 का रिप्लेसमेंट किसके साथ में हो गया, कीटोन के साथ में। ये वाला जो ग्रुप है इसका नाम क्या है, कीटोन। ये वाला ग्रुप है, ये क्या हुआ है, कीटोन है। कीटोन और एमाइनो का क्या होगा, इंटरचेंज हो गया, एमाइनो ग्रुप आ गया, कीटोन ग्रुप आ गया। पहले नाम था इसका फिनाइल एलानिन और अब इसका क्या नाम है, फिनाइल पाइरुवेट हो गया। अब ये बन गया पाइरुवेट हो गया और इसमें कीटोन है, और ये इतना ज्यादा बनने लगा है कि ये बॉडी से यूरिन के साथ में बाहर निकलने लग गया। ये जो है मॉलिक्यूल, ये किसके साथ निकलने लग गया, यूरिन के साथ में बाहर आने लग गया। हम यहां लिख दें एक्सक्रीटेड, Excreted with urine, urine के साथ में बाहर निकलने लग गया है। फिनाइल ग्रुप है इसके अंदर और कीटोन भी है, है ना। इस मॉलिक्यूल में क्या क्या है देखिए, बायोकेमिकल स्ट्रक्चर में फिनाइल भी है और कीटोन भी है और यूरिन है, निकल रहा है। फिनाइल कीटोन्यूरिया नाम क्यों पड़ा है आप देखें, है ना। इसका बीमारी का नाम क्या है, हमने कहा फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है ना। फिनाइल कीटोन्यूरिया एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें फिनाइल ग्रुप भी है और कीटोन भी है, वो यूरिन के साथ में बाहर निकल रहा है, नाम हो गया फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है ना। इस तरीके से हुआ। तो आपको यहां पर देखने की क्या बात है, इस बीमारी होने का कारण क्या हुआ? हमने कहा सिंपल सा काम था। यहां पर मैं आता हूं वापस अगेन, देखिए आप समझिएगा। हमने कहा कि जो पेशेंट था उस पेशेंट में एक था डीएनए मॉलिक्यूल, देखिए आराम से समझिएगा। ये जो पेशेंट था उसमें था एक डीएनए मॉलिक्यूल और उस डीएनए मॉलिक्यूल में एक पर्टिकुलर थी जीन, ठीक है। वो जो जीन थी वो क्या कर रही थी, वो जीन बना रही थी एक एमआरएनए, ये जीन बना रही थी एक एमआरएनए, और ये जो एमआरएनए था वो क्या बना रहा था, ये आरएन एमआरएनए बना रहा था, किसको कोड कर रहा था, एक प्रोटीन को, ओके। और ये प्रोटीन कौन सी है, ये एंजाइम है जिसका नाम लिखा हमने P A H, P A H, यानी कि ये क्या है, फिनाइल, ए फॉर एलानिन और एच फॉर हाइड्रोक्सीलेज। अब आपको सारी बात समझ में आ जाएगी। हमने कहा कि पेशेंट में नॉर्मल कंडीशन में, देखिए सुनिए, पेशेंट में नॉर्मल कंडीशन में एक जीन है उसके डीएनए में, और वो जीन क्या करती है, synthesize the mRNA molecule by the process of, by the process of transcription, transcription, by the process of transcription, this gene synthesize a mRNA molecule and this mRNA molecule by the process of translation, translation, by the process of translation synthesize a protein, and this protein is phenylalanine hydroxylase enzyme. And now this enzyme, this phenylalanine enzyme, hydroxylase enzyme convert the, convert, convert किसको, convert the phenylalanine into the tyrosine. सारा खेल आपको इसमें समझ में आ जाएगा। ये सारी कहानी है इसके अंदर है। This gene synthesized an mRNA molecule, this mRNA translated into the protein, and this protein is the an enzyme phenylalanine hydroxylase, and now this enzyme convert the phenylalanine into the tyrosine.
If this gene is defective due to the mutation or by any reason, if this gene is defective in that condition, abnormal mRNA is synthesized and that abnormal enzyme is synthesized. That's why this abnormal enzyme is unable to catalyze this biochemical reaction. तो Phenylalanine से क्या बनेगा? Tyrosine नहीं बनेगा। डायग्राम में सब कुछ आ गया है। एंड then मैंने आपको ये कहा कि ये जब नहीं बनेगा तो ये क्या होगा? Phenylalanine is converted किसमें हो जाएगा? ये बन जाएगा किसमें हो जाएगा? Phenylalanine pyruvate में, पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो Phenylalanine pyruvate है ये यूरिन के साथ में बाहर आने लग जाएगा। ये क्या होगा? यूरिन के साथ में एक्सक्रीट होने लग जाएगा। यही तो बीमारी है, सारा कुछ इसी में समझ में आ जाएगा। ये बायोकेमिकल रिएक्शन है, ये पूरा बायोजेनेटिकल पाथवे है, इसको आप समझ जाएंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। अब प्रॉब्लम क्या है इस बीमारी के अंदर, जो पेशेंट होता है वो मेंटल रिटार्डेशन में चला जाता है। कई बार बच्चे का जन्म होता है इस पेशेंट का, Phenylketonuria का पेशेंट है, वो नॉर्मल दिखता है, जन्म के समय नॉर्मल होता है, फिर धीरे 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 क्या होता है, इसके इफेक्ट आने शुरू हो जाता है, मेंटल रिटार्डेशन होने लगता है ब्रेन में इसका एक्यूमुलेशन होने की वजह से। अब हम बात करें इसका treatment कैसे करें, या हम कहते हैं इसको डायग्नोस कैसे करें। भाई डायग्नोस करना है तो सिंपल सा काम है, मेटाबॉलिक पाथवे को चेक करना है आपको। जब मैं पहले से बता रहा हूं कि इस बीमारी में क्या हो रहा है, यूरिन के साथ में क्या निकल रहा है, पायरुवेट निकल रहा है। तो यूरिन पेशेंट के जब यूरिन की टेस्टिंग कराएंगे उसमें पायरुवेट मॉलिक्यूल ज्यादा आ रहे हैं तो हम समझ जाएंगे Phenylketonuria बीमारी हो रही है। क्यों हो रही है? इस एंजाइम्स की वजह से होती है, जेनेटिक डिफेक्ट है, जीन थेरेपी से इसको ट्रीट किया जा सकता है। तो ये सारा एक आपका टोटल एक हम कहेंगे कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट अबाउट the Phenylketonuria है ना। तो आप इसको आराम से पढ़िएगा और ध्यान से देखिएगा। अभी मैं एक बार साइड में हो जाता हूँ, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। Thank you.